सीधे रुख करते हैं मुद्दे की बात का। नमस्कार, आप देख रहे हैं के न्यूज। मैं हूं आपके साथ सोनी चौहान। मुद्दे की बात में आपका स्वागत है। लंबे समय के विराम के बाद देश में एक बार फिर से कोरोना वायरस ने पैर पसारना शुरू कर दिया है और इस बार रूप नया है। केरल में एक और मौत से देश में टेंशन बढ़ती जा रही है। भारत में 24 दिसंबर को कोरोना के 656 नए मामले सामने आए। देश में एक्टिव केस बढ़कर करीब 3,742 हो गए हैं। केरल में सबसे ज्यादा 128 केस मिले हैं। राज्य में एक्टिव केस 3000 हो गए हैं। वहीं महाराष्ट्र में कोरोना के 50 मामले सामने आए। चौंकाने वाली बात यह है कि महाराष्ट्र में जो नए केस मिले हैं उनमें से हर पांच में से करीब एक केस नए वेरिएंट जे एन वन का है। और ऐसे में सवाल उठ रहा है कि कहीं महाराष्ट्र कोविड के नए वेरिएंट का सुपर स्प्रेडर तो नहीं बन रहा। आपको बता दें, जे एन वन वेरिएंट के बढ़ते केसों को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार अलर्ट पर है। सरकार ने स्वास्थ्य अधिकारियों को सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर, ऑक्सीजन सिलेंडर और अन्य जरूरत की चीजों को सुनिश्चित करने के लिए आदेशित किया है। उधर अगर डब्ल्यू एच ओ का जिक्र किया जाए तो कोरोना संक्रमित देशों को सर्विलांस बढ़ाने की सलाह दी गई है। भारत में इससे पहले 23 दिसंबर को कोरोना के करीब सात सौ बावन नए केस सामने आए थे और ये 21 मई के बाद देश में सबसे ज्यादा केस थे। भारत में बढ़ते कोरोना केसों के पीछे जे एन वन वेरिएंट को ही मुख्य वजह माना जा रहा है और केरल में जे एन वन वेरिएंट का पहला केस मिला था। केंद्र सरकार ने राज्य को वायरस के वेरिएंट पर नजर बढ़ाने के लिए सही सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजने का निर्देश दिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नया वेरिएंट जे एन वन के साथ साथ इन्फ्लुएंजा जैसे सांस संबंधी रोगों के बढ़ते मामलों के चलते निगरानी बढ़ाने और लोगों को अधिक अलर्ट रहने का आग्रह किया है। वहीं एक तरफ एक स्टडी ने भी सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है। स्टडी में दावा किया जा रहा है कि कोरोना आपके गले को भी संक्रमित कर सकता है और इतना संक्रमित कि शायद आपकी आवाज भी जा सकती है। दूसरी ओर कोविड नाइन्टीन के सब वेरिएंट यानी कि जे एन वन और B A point two point eight six point one point one के अभी तक देश में बयालीस जो मामले हैं वो कंफर्म हो चुके हैं। जीनोम टेस्टिंग में सामने आ रहा है कि कोरोना के एक्स बीबी वेरिएंट के नब्बे फीसदी मामले सामने आ रहे हैं, यानी कि जे एन वन के मामले कम हैं। कोरोना वायरस लगातार विकसित हो रहा है।
बदल रहा है, दुनिया भर के सभी देशों में फैल रहा है और ये देश में पिछले चार पाँच महीनों के डेटा को देखकर पता लगाया जा सकता है। मौजूदा आंकड़ों का अगर जिक्र करें तो एक्सबीबी वेरिएंट के 80 से 90 प्रतिशत मामले रहे हैं और ऐसे में ये पता लगा पाना मुश्किल है कि व्यक्ति कौन से वायरस से पीड़ित है। कोरोना वायरस आपके गले को भी नुकसान पहुंचा सकता है और इतना कि इसकी वजह से आपकी आवाज़ भी जा सकती है। हम नहीं कह रहे, बल्कि ये रिसर्च में खुलासा हुआ है। रिसर्च में बताया गया है कि कोरोना का संक्रमण आपके गले को भी नुकसान पहुंचा सकता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक अगर बात की जाए तो इसे वोकल पैरालिसिस कहा जा सकता है। इससे होगा ये कि धीरे-धीरे इन्फेक्शन के चलते आप अपनी आवाज़ खो देंगे और ये वास्तव में खतरनाक है। यूपी में कोरोना के पांच नए केस सामने आए हैं। महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट में भी कोरोना ने दस्तक दे दी है। कृषि मंत्री धनंजय मुंडे का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है। कोरोना सिर्फ एक राज्य तक ही सीमित नहीं है, अलग-अलग राज्यों में कोरोना के रोज नए मामले सामने आ रहे हैं और ऐसे में अब सवाल ये है कि कोरोना के लिए मास्क लगाने वाले दिन फिर से लौट आए हैं। तो अब एक नए रूप में कोरोना ने दस्तक दी है और इससे लोगों को सावधान रहने की हिदायत दी गई है। और अब ये भी कहा जा रहा है कि जान के साथ साथ आवाज पर भी ये कोरोना का जो वायरस है, जो एक नए अवतार में सामने आ रहा है, ये इफेक्ट कर सकता है। यानी कि अब इस बात से टेंशन बढ़ती हुई नजर आ रही है कि इस वायरस के इफेक्ट से आपकी आवाज तक जा सकती है। तो और भी जगहों की तस्वीरें आपके साथ साझा करेंगे, कई जिलों से हमारे संवाददाता जुड़ेंगे और जानेंगे कि आखिर इस नए वायरस का जो इफेक्ट है वो कितनी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, लोग कितना सतर्क हैं इस वायरस को लेकर और साथ ही अस्पताल प्रबंधन में क्या कुछ उचित व्यवस्थाएं इस नए वेरिएंट को लेकर की गई हैं, क्योंकि जिस तरीके से स्टडी और रिसर्च में सामने आ रहा है कि अब ये एक नए तरीके से इफेक्ट करने वाला है। हमारे साथ नोएडा से मुनेंद्र शर्मा संवाददाता जुड़े हुए हैं, गोरखपुर से रामशंकर यादव जुड़े हुए हैं, साथ ही विक्की डी संवाददाता वाराणसी से जुड़े हुए हैं, गोरखपुर से ब्यूरो चीफ रामशंकर यादव जुड़े हुए हैं। शुरुआत नोएडा से कर लेते हैं। नोएडा से मुनेंद्र शर्मा जुड़े हुए हैं। मुनेंद्र, नोएडा में फिलहाल क्या कुछ वायरस को लेकर स्थिति देखने को मिल रही है, कितनी तेजी के साथ फैल रहा है, लोगों में कितनी सतर्कता इस नए वेरिएंट को लेकर?
बिल्कुल सोनी, बताना चाहूंगा नोएडा में अभी तक इस वायरस का एक मरीज रिकॉर्ड हो चुका है।
हम्म।
इससे पहले जो पिछला कोविड था उसमें दोनों लहरों में, दोनों वेव्स में नोएडा रेड जोन में था और सबसे ज्यादा चर्चा में था। तो अभी जो हालात है नोएडा में, कोई इसके बारे में जागरूकता नहीं है।
हम्म।
स्वास्थ्य विभाग बिल्कुल आंख मूंद करके बैठा हुआ है। सीएमओ को फोन करें इसके बारे में कोई भी जानकारी के लिए तो सीएमओ फोन नहीं उठाते।
जी।
और बाकी जो नोएडा का जो कोविड अस्पताल है पूरी तरीके से ही बंद चल रहा है। फिलहाल अभी नोएडा में ऐसी कोई चीज देखने को नहीं मिल रही जिससे कि लगता है कि नोएडा का स्वास्थ्य विभाग या गौतम बुद्ध नगर का स्वास्थ्य विभाग इस बीमारी के लिए जागरूक है या फैलने से रोकने के लिए तत्पर है। जी सोनी।
बिल्कुल, तो नोएडा की जो स्थिति है इस नए वेरिएंट को लेकर भी सक्रियता देखने को नहीं मिल रही है, जैसे कि जो जमीनी स्तर पर स्थितियां और व्यवस्थाएं नजर आ रही हैं उनका आप जिक्र करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि देखा गया शुरुआती दौर में मुनेंद्र कि यहाँ पर नए वेरिएंट को लेकर काफी सजग रहने के लिए निर्देशित किया गया डिप्टी सीएम की तरफ से भी। अस्पताल प्रबंधन में जो उचित व्यवस्थाएं हैं कोरोना को लेकर, चाहे ऑक्सीजन की उचित व्यवस्था हो, पूरी व्यवस्थित होनी चाहिए, बावजूद इसके डिनाई किया जा रहा है इन आदेशों को।
बिल्कुल बताना चाहूंगा कि नोएडा के अंदर इंटायर देश की बात करें तो हर कंपनी जो बड़ी कंपनी है नोएडा के अंदर आजकल अपना ऑफिस या कार्यालय बनाने के लिए तैयार रहती है। हर जगह से लोग यहाँ पर हैं। अगर वेरिएंट की बात करें तो जो वेरिएंट यहाँ पर जो रिकॉर्ड हुआ है, पहला जो मरीज रिकॉर्ड हुआ है वो भी किसी एमएनसी कंपनी में बाहर काम करता था और यहाँ पे आकर के उसको टेस्टिंग में पकड़ा गया।
हम्म।
तो ऐसा है कि सबसे बड़ी चीज जो नोएडा के अंदर देखी जाती है, सभी कंपनी या दूर दूर के लोग आते हैं, तो विदेशी लोग भी यहाँ पर आते हैं, तो बहुत बड़ा खतरा है।
बोला।
अगर इस पे समय से इसको नहीं देखा गया तो हो सकता है कि ये बहुत बड़े कोरोना बम की तरह पिछली बार की तरह ब्लास्ट हो।
हम्म। बिल्कुल। ठीक है, महाराष्ट्र का रुख कर लेते हैं। जितेंद्र यादव का हमारे संवाददाता जुड़े हुए हैं। जितेंद्र, महाराष्ट्र की क्या कुछ स्थिति नजर आ रही है इस नए वायरस को लेकर, कितनी सतर्कता और सजगता?
महाराष्ट्र में कल दस, अभी तक दस से ज्यादा जो, जो नया वेरिएंट है जे वन, जे एन वन के पूरे बाधित लोग हैं।
हम्म।
अभी आ, कल ही महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री यानी राज्य के कृषि मंत्री जो है उन्हें धनंजय मुंडे, उन्हें कोरोना बाधित हो, हो चुके हैं। उनके जो घर है पुणे में, उधर उनका वो पूरा इलाज चल रहा है, उधर उनको क्वारंटाइन किया गया है।
हम्म।
राज्य के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ने पूरा नया टास्क फोर्स बनाया।
हम्म।
उस टास्क फोर्स से मदद से पूरे राज्य में जो कोरोना की जो संख्या बढ़ रही है उस पर नजर रखते पूरे इंतजाम किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर कैबिनेट मंत्री धनंजय मुंडे जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, तो क्या इसको लेकर अब और ज्यादा सतर्कता बढ़ा दी गई है? अस्पताल प्रबंधन में उचित व्यवस्थाएं नजर आ रही हैं?
जितेंद्र?
पूरे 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 राज्य में सभी अस्पताल में जो सरकारी अस्पताल है उस पूरे अस्पताल में पूरी अच्छी तरह व्यवस्था की जा रही है। सभी को अलर्ट किया गया है। जो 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 बेड रहते हैं, जो वेंटिलेटर रहता है, जो कोई भी रहता है, पूरी दवाई रहते हैं, पूरे दवाई को रिजर्व किया गया है राज्य में। और पूरे इस सभी मुद्दे पर, उस सभी पर राज्य के मुख्यमंत्री यानी एकनाथ शिंदे, आरोग्य मंत्री तानाजी सावंत, ऐसे बड़े-बड़े मंत्री लोग नजर रखते हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल, आ, आ, देखा जाए तो अब ये महाराष्ट्र तक जे एन वन का जो आ, संक्रमण है वो वायरस फैलता नजर आ रहा है और सतर्कता एकनाथ शिंदे ने बढ़ा दी है क्योंकि कैबिनेट मंत्री खुद कोरोना पॉजिटिव आ, पाए गए हैं। आ, हमारे साथ गोरखपुर से आ, रामशंकर यादव जुड़े हुए हैं, साथ ही विक्की डे का उससे पहले रुख कर लेते हैं वाराणसी का। आ, विक्की डे, वाराणसी, वाराणसी का अगर जिक्र किया जाए तो क्या कुछ व्यवस्थाएं की गई हैं इस नए वेरिएंट से निपटने के लिए?
बिल्कुल सोनी, आपको बता दें कि जो कोरोना के नए वेरिएंट जो जे एन वन है, इसको लेके वाराणसी में भी काफी सतर्कता बरती जा रही है, क्योंकि वाराणसी इस समय जो है क्रिसमस और न्यू ईयर को देखते हुए जो यहाँ पे सैलानी हर रोज आते हैं और दर्शन के लिए भी आते हैं, पर्यटक के स्थल यह हो चुका है और यहाँ पे बहुत अधिक अधिक संख्या में पर्यटक आते हैं, जिसको लेके वाराणसी सीएमओ की तरफ से भी गाइडलाइन जारी किया गया है कि अब जो जिस तरह से मौसम में बदलाव हो रहा है, ठंड की ठंड जो बढ़ रहा है, इसको देखते हुए जो खांसी, बुखार की जो मरीज में लक्षण पाए जा रहे हैं, इसकी भी जीनोम सीक्वेंसिंग जांच कराई जाएगी और जब तक जांच की रिपोर्ट नहीं आ जाती उसको आइसोलेट किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और हम आपको बता दें, अभी हम मौजूद है वाराणसी के विवेकानंद स्वामी हॉस्पिटल में।
हम्म।
यहाँ पे हालांकि अभी 11 बजे तक पर्चे कटते हैं, तो उसके बाद इमरजेंसी सेवा अभी शुरू हो गई है। आपको बता दें, हालांकि अभी मरीज नहीं, ये डॉक्टर का रूम है, अधीक्षक रूम है और यहाँ पे डॉक्टर भी है।
हम्म।
हम बात करना चाहेंगे, यहाँ पे देखिए इनके गेट पे लगाया गया है कि खांसी की, खांसी वाले मरीज और बिना मास्क के अंदर प्रवेश नहीं करेंगे, यहाँ पे ऐसा लगा दिया गया है। और यहाँ पे डॉक्टर साहब भी हमारे साथ हैं, हम इनसे बात भी करना चाहेंगे डॉक्टर साहब से कि क्या कुछ अब इंतजाम किया गया
हम्म। बिल्कुल, विक्की डे, थोड़ा सा जल्दी से आप रिएक्शन लीजिए और क्या कुछ व्यवस्थाएं हैं उसको लेकर बातचीत कीजिए।
तो लेके हॉस्पिटल की क्या व्यवस्था की है?
जी, मैं as a medical officer doctor Rohit Kumar Soni, राजकीय चिकित्सालय भेलूपुर वाराणसी से हूँ और सारी सुविधाएं सीएमओ सर के तरफ से जो है और सरकार की तरफ से सारी सुविधाएं अपने पास है। और
डॉक्टर साहब, बात करें जो खांसी के मरीज आ रहे हैं, सब जिसमें मौसम में बदलाव हो रहा है, खांसी और बुखार आ रहा है, तो सीएमओ साहब की तरफ से भी कहा गया कि ऐसे मरीजों की जांच कराई जाएगी, जीनोम सीक्वेंसिंग, और जब तक रिपोर्ट नहीं आ जाता उनको आइसोलेट करने के सुझाव दिए गए। इसको आप किस तरह
अब तक तो मेरे यहाँ जांच नहीं था, लेकिन कुछ महीनों से जो है अब सारी सुविधाएं जो है अपने आप ही जो है चल रही हैं और सीएमओ सर के ही कृपा से सब हो रहा है, हो रहा है काम। पिछले सालों से नहीं हो रहा था लेकिन अब हो रहा है। और देखा जाए तो यहाँ लगभग सारी जांचें अब हमारी जो है जो है पूर्ण है और जब तक रिपोर्ट नहीं आता है उसके बारे में कुछ हम लोग कह नहीं सकते हैं। और अभी तक देखा जाए तो नॉर्मल ही वायरल मरीज ही आए हैं, कोविड का लक्षण तो अभी तक यहाँ पे अभी बनारस में लगभग मेरे अस्पताल में नहीं देखा।
क्या कहना चाहेंगे बनारस की जनता को कितना बचाव करना चाहिए, क्या इसको गंभीरता?
बनारस के जनता के लिए बस एक ही एक ही लाइन में हम सब कह देंगे, वो ये है कि precaution is better than cure. आप बच बचा के रहिए, वो नौबत ही नहीं आएगी कि कोविड आपको छू पाए। मास्क लगाइए, प्रॉपर हैंड सैनिटाइज करिए, दूरी बना के रखिए, भीड़ वाले इलाके में ज़्यादा नहीं जाइए। और दूसरों को भी सलाह दीजिए कि जिनको खांसी है वो मास्क लगा के ही रहे। घर की भी बात है तो घर में भी जो है आप लोग जो है अगर किसी को खांसी है तो उससे मास्क वास्क लगा के अपना दूरी बना के रखिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारे और भी जगहों से संवाददाता जुड़े हुए हैं। विकी डे, यहाँ पर वाराणसी का अगर जिक्र करें, जैसा कि आपने बात की, तो व्यवस्थाएं जो हैं वो पूरी तरीके से चुस्त और दुरुस्त हैं और साथ ही जो प्रिकॉशंस हैं वो भी लेने की ज़रूरत है। हमारे साथ गोरखपुर से रामशंकर यादव जुड़े हुए हैं। एक बार गोरखपुर का रुख कर लेते हैं रामशंकर यादव का, और साथ ही दिल्ली से कुलदीप भरत और डॉक्टर महेश द्विवेदी जी भी डॉक्टर जुड़े हुए हैं, जिनसे हम जानेंगे कि क्या-क्या आखिर बेसिक जो प्रिकॉशंस होते हैं उनको लेना चाहिए। लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस लौट हैं। कोरोना के नए संक्रमण और नए वेरिएंट को लेकर हम बात कर रहे हैं। जगह-जगह से हमारे संवाददाता भी जुड़े हुए हैं, साथ ही डॉक्टर भी जुड़े हुए हैं। एक बार डॉक्टर का रुख कर लेते हैं पहले। डॉक्टर महेश द्विवेदी जी कानपुर से जुड़े हुए हैं। आपका रुख करेंगे। अगर देखा जाए ये कोरोना का जो नया वेरिएंट सामने आया है ये कितना खतरनाक है और इससे कैसे अपने आप को बचा सकते हैं?
जी, कोरोना का वेरिएंट ये म्यूटेशन वैरायटी है एक वायरस की।
हम्म।
और जैसा कि हम सब जानते हैं कोरोना का, hello can you hear me?
News.
हाँ, तो म्यूटेटेड वैरायटी है और वैक्सीन भी इसमें पूरी तरह से इफेक्टिव नहीं है, इसलिए अच्छी बात यही होगी हम इससे बचाव रखें पूरी तरह से।
जी। हम्म। बिल्कुल।
और जो बचाव के सामान्य उपाय हैं, मास्क लगाना, सैनिटाइजर, यह सभी हम लोगों को फॉलो करना चाहिए।
हम्म।
और बाकी वैक्सीन इफेक्टिव है पूरी तरह से, भले ना हो पाए नए वेरिएंट में, मगर फिर भी ये इफेक्टिव है। तो जो लोग वैक्सीनेटेड हैं उन्हें घबराने की कोई इतनी जरूरत नहीं है, मगर प्रिकॉशन जरूर से रखें।
हम्म। हम्म। चलिए, फिलहाल ये इतना खतरनाक नहीं है, लेकिन फिर भी इसे इतना हल्के में भी नहीं लिया जा सकता है जिस तरीके से तेजी के साथ ये संक्रमण जो है वो फैल रहा है, ये वायरस से फैल रहा है। एक बार रुख कर लेते हैं गोरखपुर का। रामशंकर यादव हमारे ब्यूरो चीफ जुड़े हुए हैं। रामशंकर, अगर देखा जाए गोरखपुर की स्थिति और व्यवस्थाओं का जिक्र करें इस नए वेरिएंट को लेकर, तो अस्पताल प्रबंधन इस नए वायरस से निपटने के लिए कितना तैयार है, व्यवस्थाएं कितनी व्यवस्थित हैं यहाँ पर?
जी बिल्कुल, देखिए सोनी, सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि अभी आ, कल के जो है एक नामी पेपर में ऐसा निकला था कि गोरखपुर से तीन नए वेरिएंट के कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जिस पर गोरखपुर में इस खबर के बाद हड़कंप भी मच गई। हमारी भी सीएमओ से खुद बात हुई, सीएमओ ने आ, इस बात की पुष्टि की कि देखिए गोरखपुर में जहां तक हमारी बात है, हमारी जांच है, ऐसा अभी आ, कोई भी पुष्टि मैं नहीं कर पाऊंगा। हो सकता है कि किसी अदर राज्य में गोरखपुर का आधार कार्ड लगा के जांच कराया गया हो और उसमें वो पुष्टि पाई गई है, तो इसलिए अभी हम इसको कुछ भी नहीं कह सकते।
हम्म।
हालांकि गोरखपुर के जो एम्स है, चाहे मेडिकल कॉलेज हुआ, चाहे जिला अस्पताल हुआ, वहां पे जो भर्ती मरीज हैं वहां पे उनका आरटीआर पीसीआर जांच किया जा रहा है और अभी तक के जांचों में कोई भी पॉजिटिव केस नहीं पाया गया। जो सीएमओ से हमारी बात हुई, सीएमओ ने इस बात की भी पुष्टि की कि आने वाले समय में हम आरटीआर पीसीआर की जांच तेज करेंगे और तकरीबन डेली जो है सौ से दो सौ लोगों की जांच करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने प्रिकॉशंस के लिए भी सलाह दिया और जनता से अपील की है कि लोग मास्क लगाएं, हो सके तो एक दूसरे से दूरी बना के रहें, भीड़ भाड़ एरिया में न जाएं। फिलहाल गोरखपुर में अभी भी अभी तक जो ऐसे नई वेरिएंट के मामले की बात की जाए तो अभी गोरखपुर में इसकी पुष्टि नहीं हुई है और कोरोना पॉजिटिव अभी तक के मामले में नहीं पाया गया। जी सुनिए।
बिल्कुल, कोरोना पॉजिटिव फिलहाल अभी कोई भी ऐसा केस निकलकर सामने नहीं आ रहा है। दिल्ली का एक बार रुख कर लेते हैं, कुलदीप भरत हमारे संवाददाता जुड़े हुए हैं दिल्ली से। कुलदीप, दिल्ली का रुख करेंगे। दिल्ली में क्या और मरीजों में इस कोरोना पॉजिटिव होने की संख्या ज्यादा देखने को मिल रही है, क्योंकि पिछले रिपोर्ट्स जो पिछली सामने आई थी उसमें एक दो मरीज पाए गए थे।
देखिए, और राज्यों के मुकाबले अगर कोविड नाइन्टीन की बात करें तो दिल्ली की स्थिति अभी बेहतर बनी हुई है कि दिल्ली के अंदर जो संक्रमण दर है वो जीरो पॉइंट फोर्टी एट प्रतिशत आगे गई है। वहीं पर दूसरे राज्यों की जिस तरह केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु, राजस्थान जिसमें बीस प्रतिशत से ज्यादा तेजी से संक्रमण फैल रहा है, उसी को देखते हुए आज ऐसे वक्त में जब आज पूरे जो भारत के अंदर छह सौ छप्पन नए मामले आए, उसको देखते हुए डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन और उसके जो नए वेरिएंट है, सब वेरिएंट जे एन वन और इन्फ्लुएंजा सहित सांस संबंधी बीमारियों को लेकर एक प्रतिक्रिया उन्होंने जारी कर प्रतिक्रिया दी है, जिसके बाद उन्होंने आज आग्रह किया है लोगों से और डॉक्टरों से कि जिस तरह से भारत के अंदर नया वेरिएंट फैल रहा है, पैर पसार रहा है, इस पर अभी घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि इसकी जो संक्रमण दर है वो काफी तेजी से नहीं फैलता, बहुत धीरे धीरे फैलता है।
हम्म।
ऐसे में लोगों को मास्क पहनने की सलाह दी गई है। और वहीं वहीं जो केंद्रीय मंत्रालय उन्होंने भी तमाम जो स्वास्थ्य सचिव थे और स्वास्थ्य मंत्रालय से दिल्ली जिसने दिल्ली समेत तमाम राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों से बैठक की थी, जिसके बाद उन्होंने इसका ये निष्कर्ष निकाला कि जो ज्यादा से ज्यादा जीनोम सीक्वेंस जो लोगों की वो करवाई जाए, जिसके बाद अब बूस्टर डोज पे भी चर्चा की गई कि अभी भी कई लोग ऐसे जिनको बूस्टर डोज दी नहीं गई है, वही जो कोरोना की डोज लेने के बाद धीरे धीरे उसका असर कम होने लगता है।
हम्म।
और ये, ये फैक्ट देखा गया है। ऐसे में बूस्टर डोज बहुत जरूरी है, क्योंकि जिस तरह से मौसम ने भी करवट ली है, लगातार कोहरा बढ़ रहा है, धुंध बढ़ रही है, उससे भी सांस संबंधी रोग, खांसी और जिनको खांसी और सांस संबंधी रोग है, हृदय के रोग है, उन लोगों को ज्यादा परेशानी हो रही है।
बिल्कुल। हम्म।
और ऐसे लोगों से भी स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी कर कर अपील करी है कि ऐसे लोग अगर खांसी जुकाम होती है तो घर में ही अपने आप को आइसोलेट करें और जो जो आइसोलेट करें और मास्क लगाकर ही बाहर निकले, जरूरी जब जाना हो तभी बाहर निकले। जी
बिल्कुल बिल्कुल, ये छोटी छोटी बेसिक चीज़ें हैं जिनको फॉलो करके आप ऐसे वायरस से बच सकते हैं। डॉक्टर महेश द्विवेदी का रुख कर लेते हैं एक बार फिर से। डॉक्टर महेश द्विवेदी, अगर देखा जाए, अभी कहा जा रहा है कि ये वायरस इतना ओमिक्रोन जैसा खतरनाक तो नहीं है, लेकिन जितनी तेजी के साथ ये आगे बढ़ रहा है, फैल रहा है, इससे वॉइस तक, आवाज़ तक जाने का खतरा बढ़ता जा रहा है।
जी। जी।
तो आ, कौन सा ऐसा स्टेज होगा जब ये नौबत यहाँ तक, ये वायरस इतना इफेक्टिव हो जाता है कि आवाज़ तक चली जाएगी, वोकल पैरालिसिस जैसा खतरा बढ़ता नजर आ रहा है?
जी देखिए, नया म्यूटेटेड वेरिएंट है, इसका जो मेन अफेक्टेड साइट होती है वो लैरिंग्स, जिसकी वजह से लैरिंग्स जो जिसको हम स्वर यंत्र भी कह सकते हैं, उसमें वोकल कॉर्ड होते हैं और वहां पर म्यूकोसा अफेक्टेड होने की वजह से सूजन होती है, एडिमा होता है, that's why vocal cord movement hampered होते हैं।
जी, हम्म।
इस वजह से आवाज वैसे भी नॉर्मली भी बहुत ज्यादा लैरिंगाइटिस या किसी भी वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी होता है तो आवाज कई बार चली जाती है या व्हिस्पिंग होती है, तो That's like इसमें भी ऐसा होता है।
हम्म।
और मेरा ख्याल है कि अगर जो नर्व्स होती हैं वो अगर अफेक्टेड होती हैं तब परमानेंट लॉस होता है, otherwise usually it comes back. But during the affection time जब तक ये रहता है तब तक आवाज की क्वालिटी डेफिनेटली अफेक्ट होती है और खांसी से ही इसकी शुरुआत हो जाती है।
हम्म। हम्म।
और धीरे धीरे हम अगर स्टीम लें प्रॉपर और प्रॉपर जो ट्रीटमेंट है वो फॉलो करें, रेस्ट वॉइस रेस्ट दें, तो मेरा ख्याल है इससे बचा जा सकता
बिल्कुल। आ, साथ ही रुख एक बार महाराष्ट्र का करेंगे। जितेंद्र यादव हमारे संवाददाता महाराष्ट्र से जुड़े हुए हैं। जितेंद्र, आ, जैसा कि यहाँ पर कैबिनेट मंत्री जो हैं वो भी पॉजिटिव पाए गए हैं, इस वायरस के संक्रमण में है, इसको देखते हुए, क्योंकि जाहिर सी बात है कोई भी स्टेशन हो, जैसे कि बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन, तो क्या यहाँ पर चौकसी और बढ़ा दी गई है? कुछ नियम जो हैं वो कंपलसरी किए गए हैं यहाँ पर?
है।
जब से महाराष्ट्र के मंत्री धनंजय मुंडे कोरोना से संक्रमित हो गए, उसके बाद राज्य के शासन, राज्य शासन ने पूरे महाराष्ट्र में स्पष्ट रूप से कहा है कि जब छुट्टी का अभी आने वाला दो चार दिन का माहौल है, उस दिन में किसी लोगों ने बाहर नहीं निकलना चाहिए, अपने तो मुंह पर मास्क लगाना चाहिए। और भी राज्य के जो मंत्री लोग हैं उन्होंने कल ही पूरी टास्क फोर्स बनाया। फिर भी कल ही महाराष्ट्र में एक ही दिन यानी संडे में, रविवार में पचास से ज्यादा कोरोना के मरीज मिले, उसमें से नई वेरिएंट जे एन वन के नौ मरीज थे।
हम्म।
उनके बाद महाराष्ट्र राज्य के जो सीएम है उन्होंने एक बड़ा निर्णय लिया है। उन्होंने पुणे वर्तमान में राज्य के तिरसठ हजार यानी साठ हजार से ज्यादा आइसोलेशन वार्ड बनाए गए हैं, जिसमें तीस हजार से ज्यादा वेंटिलेटर का इंतजाम किया है, नौ हजार ज्यादा आईसीयू बनाए गए हैं और छह हजार वेंटिलेटर बेड बनाने का ऐलान किया है।
हम्म। हम्म।
बिल्कुल, व्यवस्थाएं देखा जाए, क्योंकि नियम अगर कड़ाई से नहीं पालन कराए जाएंगे तो फिर इसका पालन भी नहीं होता है और ऐसे में अगर नया संक्रमण, नया वायरस एंटर हुआ है तो इसको लेकर सजगता जो है वो बेहद ज़रूरी हो जाती है। एक बार मुनेंद्र शर्मा का रुख करेंगे। मुनेंद्र शर्मा, अगर नोएडा का यहाँ पर जिक्र करें, जैसा कि आपने पहले ही बताया कि यहाँ पर आ, बहुत लापरवाही देखने को मिल रही है, मतलब ये वायरस है और इसको लेकर सजगता बिल्कुल भी ज़मीनी स्तर पर नजर नहीं आ रही है। क्या लोगों को इस बात का डर नहीं है कि अगर हमने लापरवाही बरती तो यह संक्रमण इफेक्ट कर सकता है?
बिल्कुल, अगर लोगों की जागरूकता की बात सोनी की जाए तो बहुत कम ऐसे उदाहरण देखने को मिल रहे हैं, एग्जाम्पल देखने को मिल रहे हैं कि लोग मास्क लगा के निकल रहे हैं या किसी भी तरीके का कोई सैनिटाइजर या मतलब जो डिस्टेंसिंग वाली बात थी वो यूज कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
नोएडा में ऐसा भी कुछ भी नहीं है। अगर मैं इसके लिए एक उदाहरण दूं तो फिलहाल एक प्राइवेट मेला फेस्टिवल के तौर पे नोएडा स्टेडियम में चल रहा है, जहां पर हजारों लोग सुबह शाम आ रहे हैं।
हम्म।
कोई सैनिटाइजिंग का फैसिलिटी नहीं है, कोई मास्क के लिए कुछ नहीं है। स्वास्थ्य विभाग आंख मूंद करके बैठा हुआ है पूरी तरीके से। नोएडा की अगर बात की जाए तो स्वास्थ्य व्यवस्था पटरी से उतरी हुई है, कोई देखने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है और कब ऐसे में कोविड का यहाँ बम फूटेगा पता नहीं चलेगा।
हम्म।
जी।
बिल्कुल, शुक्रिया आप सभी का ये जानकारी साझा करने के लिए। डॉक्टर महेश द्विवेदी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया ये जानकारी साझा करने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए। लेकिन इसको इतने हल्के में नहीं लिया जा सकता है। हालांकि इसको लेकर नोएडा में जो व्यवस्थाएं हैं वो बेपटरी नजर आ रही हैं। और जगहों का जिक्र करें, सबसे ज़्यादा जो सतर्कता है महाराष्ट्र में देखने को मिल रही है और व्यवस्थाएं भी चुस्त दुरुस्त नजर आ रही हैं। हालांकि दिल्ली का अगर जिक्र करें तो इतने ज़्यादा केस यहाँ पर नहीं पाए गए हैं, लेकिन फिर भी सतर्कता यहाँ पर नजर आ रही है और सतर्क रहने की हिदायत लगातार दी जा रही है शासन स्तर पर भी और प्रशासनिक स्तर पर भी। इसी के साथ मुद्दे की बात में फिलहाल इतना ही। आगे खबरों के लिए आप देखते रहिए के न्यूज़ इंडिया।